पाशपावली पुरिस्थाना अंतरगत एक मारपीट का मामला उजागर हुआ है जहां पुराने दोस्तों नहीं सालों से चल रही रंजिस के चलते अपने ही दोस्त को जान से मारन की कोशिस की जिससे स्थान ये शेत्र में हड़कम्प मज़ गया है दरसल कल राज 11.15 बजे बाबा बुद्धनगर निवासी दिनेश उर्फ पिंटु को टेका निवासी 30 वर्षिय सेख शाहित कलमा मुर्तिजा और 26 वर्षिय शेख शाहरूग जाकिर हुसेन ने बात करने के बहाने बाहर बुलाया और उसे गली नंबर 3 में लेकर गए जहां च स्पताल में भर्ति कराया है गोर्तलबह की इस पूरे मामले में पुरानी रंजिश के कारण दोस्त नहीं दोस्त को जान से मारने की कोशिश की है जो कि समाज की वर्तमान भयाव हस्तिती है बरहाल मामली की जाज पाजपावली पुलिस्ताना अंतरगत की जारी है जिसकी जा कि याद लागोट जग ज्यावन कर्का लेल कि तो जुनना आपका लुट जाता लागोट अनुट में जख्वाद खायाजक जखुलाएघ। जो जो जखमी आहे तो मेव हस्पिटल मेदे तहला उप्चारकामी दाखल के लेला है आणि जखमी चा भावाचा या मधिरी रिपोर्ड गेहून यह दोन आरोपी वरुद्ध तीन चे साथ प्रमालेगुना दाखल करने तालेला है यह तील आरोपी ला आटकरने ची प्रकिरा जखमी चा नाओ हमीतेश उरुफ चिंटू प्रदीप कुरिल यह तो वह तीस वर्श रहनार शाक्यमुनी बुद्ध भीहराजवन पाश्पावली तो काय मजी काम धंदगाय करत नहीं खाजगी मौल मजूरी काम करतो जखमी यह तील ज़े दोन आरोप्या है त्याज यह त शेक शाहिद कल्मा मूर्तजा वह तीस वर्श रहनार टेका पाश्पावली दूसरा आरोपी शेक शाहरूक जाकिर हुसेन रहनार ताजनगर टेका यह तोनी आरोपी मौल मौजुरी करतात आणि यहन्ना दारोचे वेशन उगर आहे झाल